आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Question हमें दे रखा है disposal of any kind of electrical and electronic waste is called. चार ऑप्शन हमें दे रखे हैं, पहला है डोमेस्टिक वेस्ट, दूसरा है वेस्ट, तीसरा है वेजिटेबल वेस्ट और आखिरी है ई वेस्ट। चलिए जरा चारों ऑप्शन के मतलब यहाँ पे जान लेते हैं। पहला है डोमेस्टिक वेस्ट। देखिए डोमेस्टिक वेस्ट वो होता है यानी जो घर का कचरा जो होता है, यानी जो घर का वेस्ट होता है, यानी जो हाउस से निकला हुआ पर्टिकुलरली वेस्ट होता है उसे हम कहते हैं डोमेस्टिक वेस्ट। इसमें जनरली जो रहते हैं ये डोमेस्टिक चोर्स के जो भी एलिमेंट्स रहते हैं वो इसमें इंक्लूडेड रहते हैं। तो ये तो हमारा आंसर नहीं होगा। दूसरा वेस्ट है। देखिए वेस्ट यहाँ पे बहुत कॉमन सैलिटी से लिखा गया है, यहाँ पे हमें ये नहीं बताया कि वेस्ट एक्चुअली में है क्या, तो ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। तीसरा है वेजिटेबल वेस्ट। वेजिटेबल वेस्ट का साफ साफ मतलब होता है जिसमें क्या इंक्लूडेड रहती है, वेजिटेबल्स इंक्लूडेड रहती हैं, वेजिटेबल्स रहती हैं या वेजिटेबल के पार्ट्स रहते हैं, और इसे इसका इस्तेमाल होता है पर्टिकुलरली बायोगैस फॉर्मेशन में। बायोगैस फॉर्मेशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो अगेन ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। और लास्ट जो हमें ऑप्शन दे रखा है वो दे रखा है ई वेस्ट। ई वेस्ट जो होता है जनरली एक तरीका क्या होता है, electronic waste होता है, electronic waste होता है। सो अगेन ये हमारा राइट आंसर है। सो हमें राइट आंसर हमें मिल चुका है अपना option number D. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।